आप सभी लोग देखते होंगे कि आपकी परीक्षाओं में सूचकांक से क्वेश्चंस आते रहते हैं। आप लोग स्टेट PCS की बात कर लीजिए, फिर चाहे आप लोग देखिए सिविल सर्विस का प्रीलिम्स देख लीजिए आप लोग, या फिर आप देखते होंगे वनडे एग्जाम में भी कई क्वेश्चंस आते रहते हैं। दो तीन क्वेश्चंस हमेशा आपके पूछे जाते हैं आपकी परीक्षाओं में। जो इस तरह के सूचकांक निकलते हैं ना, उनसे आपके क्वेश्चंस हमेशा आते हैं। या फिर आप देख लीजिए कि स्टेट PCS या सिविल सर्विस का आप लोग लिखित परीक्षा में भी आपके क्वेश्चंस आ जाते हैं। कई बार आप देखते हैं कि निबंध भी आ जाते हैं। तो आप लोगों को इनके बारे में एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए। सबसे पहले तो याद रखना होगा आप लोगों को कि कौन सी संस्था इस रिपोर्ट को निकालती है। जैसे आज हम लोग इस क्लास में बात करेंगे विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक के बारे में, यानी कि मीडिया के बारे में, सीधी सी बात, ठीक है। इसे जारी कौन करता है और इसे पहली बार जारी कौन कित, कब किया गया था और इसमें कितने देशों ने भाग लिया है और हमारा स्थान क्या है और हमारे पड़ोसियों का स्थान क्या है, टॉप पर कौन बना हुआ है, नीचे से टॉप कौन कर रहा है। इस तरह के पॉइंट आप लोग जरूर याद रखा करिएगा। और किन आधारों को, किन बातों को ध्यान में रखते हुए इस रिपोर्ट को तैयार किया जा रहा है, इसके बारे में भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और वैसे भी अगर परीक्षा की तैयारी नहीं कर रहे हैं आप लोग, तब भी आपको देश की मीडिया के बारे में मालूम तो होना चाहिए कि आपके देश की मीडिया कितनी स्वतंत्र है। आप समझिए कि आपके यहाँ अगर स्वतंत्रता नहीं होगी तो लोकतंत्र का क्या मतलब है, ठीक है। तो आप देखेंगे ये हमारी प्यारी पृथ्वी, और इसमें आप देखेंगे एशिया में ये है हमारा प्यारा भारत। और भारत के बाद बात करें पड़ोसियों की, तो ऊपर आप देखेंगे पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, ऊपर आपको चाइना देखने को मिलेगा, ये भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार और ये श्रीलंका है। आपकी एक संस्था है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ये जारी करती है इस रिपोर्ट, रिप, इस सूचकांक को। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक कौन जारी करता है? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, जिसे आप लोग शॉर्ट में आर एस एफ भी कहते हैं। अगर इसके मुख्यालय की हम लोग बात करें तो फ्रांस में आप लोगों को देखने को मिलेगा, पेरिस में इसका मुख्यालय है, ठीक है। और इसमें आप लोगों को ये भी याद रखिए कि उन्नीस सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई थी, उन्नीस सौ पचासी में, ठीक है। चलिए अब इस रिपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं, सूचकांक के बारे में। हाल ही में जारी एक सौ अस्सी देशों के विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत फिर से एक सौ बयालीसवें स्थान पर है। आप इसका मतलब समझ रहे हैं, यानी कि हमारी कोई अच्छी स्थिति नहीं है।
एक तरह से आप लोग इस तरह से ले सकते हैं कि एक क्लास में आपकी में 180 बच्चे बैठे हुए हैं और आपका स्थान आता है 142वां, तो क्या आप इसे अच्छा समझेंगे? यानी कि आप नीचे से टॉप कर रहे हैं लगभग। तो आप अपनी स्थिति समझ सकते हैं कि हमारे यहाँ की मीडिया की स्थिति क्या बनी हुई है। और आप लोगों ने कई बार देखा होगा डेमो डेमोक्रेसी जो भी आपका इंडेक्स आता है लोकतंत्र का, उसमें भी आप लोग नीचे से टॉप कर रहे होते हैं। अधिकतर हमारे यहाँ जो भी इंडेक्स निकलते हैं आपके जो एक तरह से विश्व लेवल पर, वैश्विक लेवल पर, उसमें हम लोग नीचे से टॉप कर रहे होते हैं। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक प्रत्येक वर्ष जारी किया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय पत्रकारिता की गैर लाभकारी संगठन है जो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है, और इसे हर साल जारी किया जाता है, ये भी आप लोग याद रखिए। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक के बारे में अगर हम बात करें तो यह 2002 से रिपोर्टर्स सेंस फ्रंटियर्स यानी कि आरएसएफ या फिर रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा प्रत्येक वर्ष प्रकाशित प्रकाशित किया जाता है और आरएसएफ द्वारा जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक का प्रथम संस्करण 2002 में प्रकाशित किया गया था। तो ये पहली बार कब प्रकाशित किया गया था? 2002 में। ये आप लोगों को पॉइंट याद रखना चाहिए। पेरिस स्थित रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स यानी कि एक पेरिस में इसकी मुख्यालय, ठीक है, एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन है और गैर लाभकारी संगठन है जो सार्वजनिक हित में संयुक्त राष्ट्र, यूनेस्को, यूरोपीय परिषद, फ्रैंकोफोनी के अंतर्राष्ट्रीय संगठन और मानवाधिकारों पर अफ्रीकी आयोग के साथ सलाह सलाहकार की भूमिका निभाता है। और आप लोग याद रखिए, इस तरह के जो भी संगठन हो उनसे भी आपके क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। मैं इसीलिए तो बार बार कहता हूँ आप लोगों से कि पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिए, आप जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं आपको मालूम चल जाएगा कहाँ से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है। और इन संस्थाओं से क्वेश्चंस आपके जरूर पूछा जा पूछे जाते हैं, ठीक है। अगर बात करें हम लोग ओ आई एफ, एक चौवन फ्रेंच भाषी राष्ट्रों का एक समूह है। कौन सा? फ्रैंकोफोनी के अंतर्राष्ट्रीय संगठन की बात कर रहा हूं। यह सूचकांक पत्रकारों के लिए उपलब्ध स्वतंत्रता के स्तर के अनुसार 180 देशों और क्षेत्रों को रैंक प्रदान करता है और यह सार्वजनिक नीतियों की रैंकिंग नहीं करता है। भले ही सरकारें स्पष्ट रूप से अपने देश की रैंकिंग पर एक बड़ा प्रभाव डालती हैं, हालांकि यह पत्रकारिता की गुणवत्ता का सूचक नहीं है। यह सूचकांक बहुलवाद के स्तर, मीडिया की स्वतंत्रता और मीडिया के लिए वातावरण और स्वयं सेंसरशिप, कानूनी ढांचे, पारदर्शिता के साथ साथ समाचारों और सूचनाओं के लिए मौजूद बुनियादी ढांचे की गुणवत्ता के आकलन के आधार पर तैयार किया जाता है। और हमारे नीचे गिरने की बजाय आप लोगों को मालूम होगी कि हमारे यहाँ मीडिया का क्या हाल है, मीडिया ने खुद अपना क्या हाल बना रखा है, ठीक है।
वैश्विक परिदृश्य की बात करें तो पत्रकारिता सूची में शामिल लगभग तिहत्तर परसेंट देश स्वतंत्र मीडिया से पूरी तरह से या फिर आंशिक रूप से अवरुद्ध हैं। इसके बाद आप देखेंगे सूचकांक 180 देशों में से केवल 12, यानी कि आप देखेंगे लगभग 7% में पत्रकारिता के लिए अनुकूल वातावरण प्रदान करने का दावा कर सकता है। ये 180 देशों की लिस्ट में बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे राष्ट्रों द्वारा कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रसार को नियंत्रित करने के लिए सूचना तंत्र का उपयोग पूर्ण रूप से किया गया है। उसके बाद आप देखेंगे रिपोर्ट में मुख्य रूप से एशिया प्रशांत क्षेत्र के बारे में चिंता व्यक्त की गई है, क्योंकि एशिया और प्रशांत क्षेत्र में आप लोग देख रहे हैं, एशिया में तो आपने देखा है म्यांमार की क्या स्थिति बनी हुई है, ठीक है, या फिर आप लोग चाइना की स्थिति देख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि प्रेस की स्वतंत्रता पर अंकुश लगाने के प्रयास में कई राष्ट्रों ने राजद्रोह, राष्ट्र की गोपनीयता और राष्ट्रीय सुरक्षा पर कठोर कानून बनाए। भारत में भी आप लोगों ने देखा होगा अभी किसान आंदोलन के बीच में कि कई पत्रकारों पर राजद्रोह के एक तरह से इस तरह के केस भी लगाए गए थे, ठीक है। ये भी एक कारण हो सकता है हमारी एक तरह से रैंकिंग गिरने का। इस सूचकांक में आप देखेंगे नॉर्वे लगातार पाँच वर्षों से पहले स्थान पर बना हुआ है, यानी कि नॉर्वे पहले पर है, ठीक है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। और इसके अतिरिक्त आप देखें कि दूसरे स्थान पर फिनलैंड भी बना हुआ है और तीसरे स्थान पर आपका डेनमार्क है। इन तीन को आप लोग तीन टॉप तीन को याद रखा करिएगा, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे इरिटिया सूचकांक में सबसे निचले स्तर यानी कि एक सौ अस्सीवां स्थान मिला हुआ है, इसे भी आप लोग याद रखिए। अपने पड़ोसियों को भी आप लोगों को याद रखना है। चीन एक सौ सतहत्तरवें नंबर पर है, उत्तर कोरिया आपका एक सौ एक सौ उन्यासीवें नंबर पर है और तुर्कमेनिस्तान आपका एक सौ अठहत्तरवें स्थान पर है, ठीक है। अगर भारत के बारे में हम लोग प्रदर्शन पर बात करें तो 2020 में भी भारत एक सौ बयालीसवें स्थान पर था। इसे भी आप लोग याद रखिए, कई बार क्या पूछ लेता है कि पिछले सालों का भी कई बार पूछ लेता है, ठीक है। और इस प्रकार पत्रकारों को प्रदान किए जाने वाले वातावरण में कोई सुधार नहीं दिखाई दे रहा है। भारत का अपने पड़ोसियों, पड़ोसी देशों की तुलना में खराब प्रदर्शन रहा है। और इस सूचकांक में नेपाल को आप देखेंगे एक सौ छठवां स्थान मिला है, श्रीलंका को आपका एक सौ सत्ताईसवां स्थान मिला है, भूटान को पैंसठवां स्थान मिला है और जबकि पाकिस्तान को एक सौ पैंतालीसवां स्थान मिला है, यानी कि भारत के करीब ही है लगभग। और भारत पत्रकारिता के लिए खराब वर्गीकृत देशों में से है और पत्रकारों के लिए पत्रकारों के लिए सबसे खतरनाक देशों में से एक के रूप में जाना जाता है। किसे? भारत की बात कर रहा हूँ, जो अपने काम को ठीक से करने की कोशिश कर रहे हैं। और इस रिपोर्ट ने चर्चित पत्रकारों के लिए राष्ट्रवादी सरकार द्वारा बनाए गए भययुक्त वातावरण को जिम्मेदार ठहराया है, जो अक्सर उन्हें राज्य विरोधी या फिर राष्ट्र विरोधी करार देते हैं। एक इसमें कारण आपकी एक सूचकांक में आपकी स्थिति गिरने का कश्मीर की स्थिति चिंताजनक है, जहां आप देखेंगे पुलिस और अर्धसैनिक बलों द्वारा पत्रकारों के उत्पीड़न की घटनाएं सामने आई हुई हैं।
और आप लोगों ने कई जगह देखा होगा कि पत्रकारों की स्थिति क्या बनी हुई है। अगर कोई पत्रकार सही लिख देता है, सच्चाई लिख देता है, तो उसे जेल में डाल दिया जाता है, या आप समझ सकते हैं कि उस पर देशद्रोह का मुकदमा लगा दिया जाता है। तो ये भी स्थिति आप समझ सकते हैं। भारत के खराब प्रदर्शन के पीछे अगर हम बात करें तो पत्रकारों को इस तरह के हमले की पहचान कराता है जिसमें पत्रकारों के विरुद्ध पुलिस हिंसा, राजनीतिक कार्यकर्ताओं द्वारा घात और आपराधिक समूहों या फिर आप देखेंगे भ्रष्ट स्थानीय अधिकारियों द्वारा उकसाए गए विद्रोह शामिल हैं। और हमारे देश में आप देखते होंगे कई पत्रकारों की एक तरह से हत्या भी कर दी गई, ठीक है। पत्रकारों को अक्सर सामाजिक नेटवर्क पर स्थापित समन्वित घृणा अभियानों के अधीन किया गया है और महिला पत्रकारों की स्थिति में इस प्रकार के अभियान और अधिक गंभीर हो जाते हैं। प्रेस की स्वतंत्रता की अगर हम बात करें हम लोग तो संविधान का आर्टिकल जो आप लोग 19 देखते हैं ना, जिसके तहत आप देखते हैं वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की गारंटी देता है, जो वाक स्वतंत्रता इत्यादि के संबंध में कुछ अधिकारों के संरक्षण से संबंधित भी है। आप सभी लोगों को मालूम होगा कि मौलिक अधिकार आपको संविधान के भाग 3 में दिए गए हैं, ठीक है। और आप सभी जानते हैं कि आपके अधिकारों की आपको 6 अधिकार मिले हुए हैं अब तो। पहले आप देखते हैं संपत्ति का अधिकार भी आप लोगों को मिला हुआ था, जो आप जानते हैं कि एक तरह से आपका उसे हटा दिया गया है, आपका अब कानूनी अधिकार मान लिया गया है 44वां संविधान संशोधन के द्वारा, ठीक है। ये भी कई बार क्वेश्चन बन जाता है। और आप समझिए कि अगर आपके अधिकारों का हनन होता है तो आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226, आर्टिकल 32 के तहत आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, आर्टिकल 226 के तहत आप लोग हाई कोर्ट जा सकते हैं, और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट आपके अधिकारों की रक्षा करेगी, ठीक है। प्रेस की स्वतंत्रता को भारतीय कानून प्रणाली द्वारा स्पष्ट रूप से संरक्षित नहीं किया गया है, लेकिन यह संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक का के तहत संरक्षित है, जिसमें कहा गया है कि सभी नागरिकों को वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार होगा। वर्ष 1950 में रोमेश थापर बनाम मद्रास राज्य मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने पाया कि सभी लोकतांत्रिक संगठनों की नींव प्रेस की स्वतंत्रता पर आधारित होती है। हालाँकि आप देखेंगे प्रेस की स्वतंत्रता भी सीमित असीमित नहीं होती है। कानून इस अधिकार का प्रयोग पर केवल उन प्रतिबंधों को लागू कर सकता है जो अनुच्छेद दो, अनुच्छेद उन्नीस दो के तहत इस प्रकार हैं। भारत की संप्रभुता अखंडता से संबंधित मामले, राज्य की सुरक्षा और विदेशी राज्यों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध, सार्वजनिक व्यवस्था, शालीनता या फिर नैतिकता, या फिर आप देखेंगे न्यायपालिका की अवमानना के संबंध में, या फिर मानहानि या अपराध को प्रोत्साहन के मामले में प्रतिबंध लगा सकता है, ठीक है। लेकिन आप सभी जानते होंगे कि आपको तरह तरह के अधिकार दिए गए हैं, लेकिन उन अधिकारों का कितने लोगों को फायदा मिलता है? आपको बोलने का अधिकार है, संगठन बनाने का अधिकार है, आप कहीं बोल दीजिए, सच बोल दीजिए, अगर आपसे कहीं भ्रष्टाचार करने के लिए एक तरह से आपसे रिश्वत ली जाती है तब आप बोल दीजिए, आपको पुलिस तुरंत उठा के जेल में डाल देगी। कहाँ गए आपके अधिकार? तो आप लोगों को ये भी देखने को मिलता होगा, ठीक है। फिलहाल आप लोग इस सूचकांक के बारे में, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक के बारे में यही पॉइंट आप लोग याद रखिए, इन्हीं में से क्वेश्चंस आपका आएगा तो आराम से आप लोग सॉल्व भी कर लेंगे, ठीक है। लेकिन इस तरह के जो भी आपके सूचकांक निकलते हैं उनके बारे में ज़रूर याद रखा करिएगा, उनसे क्वेश्चंस हमेशा पूछे जा रहे हैं, ठीक है।